उधर चीन सीमा विवाद पर बीजेपी ने कांग्रेस पर बड़ा हमला बोला है। बीजेपी नेता sambit patra ने कांग्रेस पर चीन के मुद्दे पर भ्रम फैलाने का आरोप लगाया और चीन पर कांग्रेस के रुख में नरमी पर भी सवाल उठाए। यही नहीं, उन्होंने 2012 में लोकसभा में पूछे गए सवालों का हवाला देते हुए कांग्रेस के शासन ने भारत की अठहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर से ज्यादा जमीन पर चीन और पाकिस्तान का कब्जा होने का आरोप लगाया।
ने भ्रम की राजनीति, भ्रमजाल फैलाया है। माँ बेटे ये जवाब दे कि आपके परिवार ने, क्योंकि जितने भी मुख्यतः ये ट्रीटी साइन हुई है आपके परिवार या आपके परिवार के नीचे जिन लोगों ने काम किया है उनके द्वारा किया गया है, नेहरू से लेके डॉक्टर मनमोहन सिंह तक। आप बताइए ये 78,000 स्क्वायर किलोमीटर, आप जानते हैं 78,000 स्क्वायर किलोमीटर कितना होता है? हिंदुस्तान के दो राज्य मिला देंगे तो उनके बराबर ये, ये जमीन होती है। हरियाणा, हरियाणा, दो हरियाणा मिला देंगे तो उस प्रकार का एक जमीन होता है। उतना आपने हिंदुस्तान को छोड़, उसका छोड़ दिया आपने। क्यों दिया 78,000 स्क्वायर किलोमीटर की जमीन आपने? आज भी वो भ्रम की स्थिति को पैदा कर रहे हैं, रोज कर रहे हैं। कल सीडब्ल्यूसी की मीटिंग हुई, शाम तक राहुल गांधी जी ने भी फिर सरेंडर सरेंडर का राग अलापा था, ये आपने देखा था। इनका बिल्कुल सही नाम नड्डा जी ने दिया है, the rejected and the ejected dynasty. ये एक ऐसी डायनास्टी है जो रिजेक्टेड हो चुकी है। देखिए, हिंदुस्तान आज एक लोकतंत्र है, परिवारशाही नहीं है। इस परिवार और इस परिवार के राज को, इस डायनास्टिक रूल को कहीं ना कहीं हिंदुस्तान की जनता ने रिजेक्ट कर दिया है। And they have been ejected. एक तरह से राजनीतिक पटल से इनको इजेक्ट कर दिया गया है, बाहर इनको फेंक दिया गया है।
वहीं चीन मसले पर बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने गांधी परिवार पर निशाना साधा। जेपी नड्डा ने ट्वीट कर लिखा कि एक खानदान की वजह से हजारों किलोमीटर जमीन गई। यही नहीं, नड्डा ने कहा कि सियाचिन भी इसी खानदान की वजह से जाने वाला था। जेपी नड्डा अब सीधे सीधे गांधी परिवार पर हमला करते हुए उनका कहना है कि एक तो जिस तरीके से राहुल गांधी का ट्वीट आ रहा है उसको लेकर ही ये कहना कि एक खानदान की वजह से कई किलोमीटर जमीन हमारी चली गई और एक खानदान की वजह से सियाचान, सियाचिन भी जाने वाला है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ट्वीट कर लिखा कि एक राजवंश और उसके वफादार एक ही परिवार को विपक्ष की तरह मान रहे हैं। एक राजवंश झूठ बोलता है और उसके वफादार उसे फैलाने में जुट जाते हैं, जैसे इस वक्त में ये सरकार से सवाल पूछ रहे हैं। एक और, एक और ट्वीट जेपी नड्डा ने लिखा कि एक खानदान की वजह से हजारों किलोमीटर जमीन चली गई, सियाचिन ग्लेशियर भी लगभग जाने ही वाला था और न जाने क्या क्या, इसी वजह से राष्ट्र ने इन्हें खारिज कर दिया।
इस तनाव के समय श्री राहुल गांधी पे रॉयल डायनेस्टी का तंज कसने का वक्त नहीं है, बल्कि देश को भाजपा की रॉयल बेवफाई पे सफाई देने का वक्त है कि क्यों देश के इतिहास में पहली बार आज भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री सेना की नहीं बल्कि चीन की वकील बने बैठे हैं। क्यों लाल आंख दिखाने की बजाय चीन का नाम लेने से भी आंखें चुराए बैठे हैं। क्यों आज लाल आंख की बात करने वाले आज विदेश नीति को खाक में मिलाए बैठे हैं। अध्यक्ष को आज आरोप लगाने का नहीं, हिसाब देना चाहिए कि क्यों 2015 के बाद 2200 से अधिक जो घुसपैठ हैं वो बढ़ गई।
तो दिल्ली में पहली बार डीजल अब पेट्रोल से महंगा हो गया है। पेट्रोल के दाम में आज कोई बदलाव नहीं हुआ, जबकि डीजल के दाम में 48 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी हुई। दिल्ली में अब डीजल के दाम उन्यासी रुपए अट्ठासी पैसे प्रति लीटर हो गए, जबकि पेट्रोल के दाम उन्यासी रुपए छिहत्तर पैसे हैं। पिछले 18 दिन में डीजल के दाम दस रुपए पच्चीस पैसे प्रति लीटर तक बढ़े। मुंबई में भी पेट्रोल के दाम में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई। वहां पर पेट्रोल के दाम छियासी रुपए उनचास पैसे है, जबकि डीजल के दाम पैंतालीस पैसे बढ़े हैं, जिसके बाद कीमत अठहत्तर रुपए सोलह पैसे हो गई।
पहले भैया फुल कराते थे, कम से कम हज़ार रुपए का डलाते थे, अब सौ दो सौ का डला रहे हैं, क्या किया जाए।
डीजल बढ़ रहा है, इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा, बहुत ज़्यादा। सारी तो चीज़ इससे महंगाई है, इसी से जो सामान जाएगा, भाड़ा जाएगा या डीजल पेट्रोल जितना भी सामान गाड़ी से जाएगा, तो जब भाड़ा बढ़ेगा तो सामान भी बढ़ेगा।
डीजल का दाम बढ़ रहा है, सरकार किसान आदमी को कोई फ़ायदा नहीं है।
अरे हम तो चाह रहे हैं कि सस्ता हो, लेकिन ये सस्ता होने की गुंजाइश नहीं, दिन प्रतिदिन कहीं दो रुपए कहीं चार रुपए ऐसे करके बढ़ रहा है। इतना नहीं बढ़ना चाहिए, आम पब्लिक के लिए दिक्कत हो जाएगी।
डीजल के दाम बढ़ रहे हैं तो किसानों को बड़ी परेशानी हो रही है। धान लगाना है, सींचना है, तमाम काम है किसानों के, जिसमें पानी की ज़रूरत पड़ती है ज़्यादा से ज़्यादा, तो उनको बहुत कष्ट इस समय हो रहा है।
पिछले सत्रह दिनों से डीजल और पेट्रोल के दाम में लगातार वृद्धि हो रही थी, लेकिन अठारहवें दिन थोड़ा सा बदलाव है, क्योंकि आज पेट्रोल के दाम में किसी प्रकार की कोई वृद्धि दर्ज नहीं की गई है, लेकिन डीजल के दाम में बढ़ोतरी लगातार जारी है। मैं दादर के एक पेट्रोल पंप पर हूं और आज का जो दाम है वो आपको मैं दिखा देता हूं। आज का पेट्रोल का जो दाम है वो है छियासी रुपये उनचास पैसे, यानी कल भी यही दाम था और आज भी यही दाम है, किसी प्रकार की कोई बढ़ोतरी नहीं है। दूसरी चीज जो है, जो डीजल का दाम है वो आज अठहत्तर रुपये सोलह पैसे है। कल ये दाम सतहत्तर रुपये इकहत्तर पैसे था, यानी 45 पैसे की वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं पिछले तीन दिनों की अगर बात करें तो डीजल में करीब दो रुपए की वृद्धि दर्ज की गई है और जिस गति से डीजल के दामों में वृद्धि जारी है, आने वाले दिनों में पेट्रोल से ज़्यादा डीजल के दाम होने की पूरी उम्मीद नजर आने लगी है।
पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर हमला बोला। राहुल ने कहा कि मोदी सरकार में कोरोना और पेट्रोल डीजल के दाम अनलॉक कर दिए गए। राहुल ने ट्वीट किया कि मोदी सरकार ने कोरोना महामारी और पेट्रोल डीजल की कीमतें अनलॉक कर दी हैं। पश्चिम बंगाल में टीएमसी विधायक तमोनाश घोष की कोरोना से मौत पर राजनीति तेज हो गई। फाल्टा विधानसभा से तीन बार विधायक रहे तमोनाश घोष की कोरोना से मौत पर सीएम ममता बनर्जी और राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने दुख जताया। इसके बाद बीजेपी ने ममता बनर्जी के ट्वीट पर सवाल उठाए और कहा कि सीएम ममता ने अपने संदेश में कोरोना का जिक्र नहीं किया। बीजेपी ने ममता पर कोरोना के आंकड़े छिपाने का भी आरोप लगाया।
बीजेपी नेता दिलीप घोष हमारे साथ हैं। दादा, एक विधायक की मौत हुई है टीएमसी के, और क्या कहेंगे राज्य की क्या परिस्थिति है? मुख्यमंत्री ने जो ट्वीट किया है उसमें कोविड की कहीं चर्चा नहीं है।
नहीं, पर परिस्थिति तो भयानक है, काफ़ी दिन से बिगड़ रही थी। सरकार यहाँ की मानने के लिए तैयार नहीं है। उनके मंत्री बीमार पड़े पूरा परिवार के साथ। ये विधायक काफ़ी दिन से बीमार थे, वेंटिलेशन में थे, दुर्भाग्यजनक मौत हुई उनकी।
क्या आंकड़े छुपाए जा रहे हैं?
आंकड़े तो पहले से छुपाए जा रहे थे। अभी भी देखिए कितना बेवारिस डेड बॉडी मिली है, उसको लेकर काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई, लोग बाहर रास्ते में आ गए, कहाँ क्यों पंद्रह पंद्रह बीस बीस डेड बॉडी छुपा के रखा था, कहाँ का डेड बॉडी, किसका डेड बॉडी, किसी को कुछ मालूम नहीं है। और यहाँ घोषणा हो जाता है रोज़ कि इतना बेड खाली है हॉस्पिटल का, उतना बेड खाली है। अब हॉस्पिटल में पूछो, बोले हमारे हॉस्पिटल अभी तैयारी नहीं हुआ है, लेकिन 500 बेड खाली है, ऐसा सरकार बता देता है। हर आंकड़े में कहीं ना कहीं धांधली होती है।